हाय के सबको स्वागत है The Nutri Gurl चैनल पे। मेरा नाम है निताक्षा सिंह और ये है हमारी एक और पॉपुलर लिस्ट टॉप फाइव फोन जिनको आप ले सकते हैं पंद्रह से बीस हजार रुपए के बजट में इस महीने। ये जो हमारी लिस्ट होती है इसके अंदर कंपटीशन बहुत ही ज्यादा होता है, मतलब इतने सारे फोन आते हैं जिनमें से पांच बेस्ट फोन निकालना काफी मुश्किल काम है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको सारे फोन्स को टेस्ट करने के बाद बताती हूँ कि आपके लिए टॉप फाइव फोन कौन से रहेंगे, मतलब कौन से फोन है जो सिक्योर्ड है, कौन सा फोन है जो आपके लिए गेमिंग के लिए बढ़िया है, कौन सा कैमरे वाला फोन है, कौन सा है हमारा बेस्ट बैटरी बैकअप वाला डिवाइस, किसके अंदर कंटेंट देखने में मजा आएगा, सब कुछ बताऊंगी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर। साथ ही पॉजिटिव नेगेटिव दोनों बातें बताऊंगी ताकि नेगेटिव चीजों का भी आपको पता हो। इसके साथ कुछ लोगों को मेरे पास क्वेश्चन आता है कि आपने इस लिस्ट के अंदर उस फोन को नहीं लिया या फिर उस फोन को भूल गए आप, तो मैं आपको बताऊं, आप मेरे सारे लिस्टें देखा करो, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सारे वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे जो मेरी लिस्ट आती है हर महीने की, उनको आप पूरा देखा करो। कुछ फोन होते हैं जो आपके हिसाब से मतलब पच्चीस हजार के बजट में तो आते हैं, लेकिन उनके ऊपर ऑफर्स चलती रहती हैं महीने में, मतलब काफी टाइम ऑफर्स रहती हैं और वो आपको बीस हजार रुपए के प्राइस में मिलते हैं और बीस हजार रुपए के हिसाब से तो वो आपके लिए बहुत ही बढ़िया डील में आपको मिल रहे हैं। तो मैं आपको वो पच्चीस में क्यों बताऊंगी ना, मैं आपको बेस्ट प्राइस में बताती हूँ जिसमें आपका फायदा हो सके। तो फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट करें। सबसे पहले हम बात करते हैं पांचवी पोजीशन के बारे में। पांचवी पोजीशन पर आता है हमारे पास टाई। दो डिवाइसेस आती हैं, दोनों के अंदर सब कुछ सेम है, सिर्फ नाम अलग है। और डिवाइसेस है हमारे, सबसे पहले है हमारे पास वीवो का टी वन प्रो और दूसरा है हमारे पास आईकू का जेड सिक्स प्रो। इन दोनों डिवाइसेस के अंदर आपको फाइव जी सपोर्ट मिलता है सेवन बैंड्स में। उसके साथ दोनों के अंदर आपको परफॉर्मेंस यहाँ पे काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट जी का आपको मिलता है चिपसेट। उसके साथ है हमारे पास 6.44 इंच का एमोलेड डिस्प्ले जिसके अंदर आपको मिलता है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और full HD plus resolution. Display के अंदर आपको बढ़िया कलर्स, ब्राइटनेस यहाँ पे देखने को मिल जाती है, व्यूइंग एंगल्स भी अच्छे आते हैं, सनलाइट परफॉर्मेंस भी अच्छी है, लेकिन 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो उतना स्मूथ नहीं लगता। ये छोटा सा हमारा एक नेगेटिव पॉइंट आता है इस डिवाइस का। दूसरा नेगेटिव पॉइंट ये आता है कि डिवाइस के अंदर हमें यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी वाली नहीं मिलती, मतलब यहाँ पे प्लास्टिक बॉडी मिलती है आपको। और लुक वाइज भी अगर मैं बात करूँ तो डिवाइसेस देखने में अच्छे नहीं लगते। मतलब आईकू के अंदर जो मेरे पास कलर है इस पर डिवाइस हमारा काफी ज्यादा डल लगता है और मैट फिनिश है, तो अगर हल्का सा भी कुछ हाथ पे लगाओ सैनिटाइजर या कुछ तो उससे स्मजेस आ जाते हैं और वो काफी मुश्किल से निकलते हैं। और जो हमारा वीवो है इसके अंदर जो कलर है इसके अंदर आपको ग्राफिकल लुक मिलती है जो कि थोड़ा सा ना चाइल्डिश सा लगता है। तो लुक वाइज दोनों मुझे इतने अच्छे नहीं लगते और प्रीमियम नहीं है, लेकिन वैसे लाइट वेट डिवाइसेस हैं, एक हाथ से भी होल्ड करके यूज करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके अलावा डिवाइसेस के अंदर आपको बैटरी जो है यहाँ पे मिल जाती है 4700 एम एच की, उसके साथ आपको 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। डिवाइसेस के अंदर एक दिन का नॉर्मल आपको बैटरी बैकअप मिल जाता है और चार्जिंग हमारी फास्ट है। इसके साथ कैमरास की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे दोनों के अंदर सेम इमेज क्वालिटी आपको देखने को मिलती है, जिसमें आपको चौंसठ का मेन कैमरा, आठ का अल्ट्रावाइड, दो का यूजलेस मैक्रो मिलता है और हमारा सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। सैंपल्स आप देख सकते हो, आपको यहाँ पे सारे मैंने दिखाए हैं फ्रंट एंड बैक में।
और दोनों डिवाइसेस के अब अगर मैं बात करूं प्राइस के बारे में, तो यहाँ पे दोनों आपको ऑफर्स पे बीस हजार रुपए के प्राइस में मिल जाते हैं, जिसमें ये आते हैं हमारे नंबर फिफ्थ पोजीशन पे। अब इसके बाद नंबर फोर्थ पोजीशन पर आता है हमारे पास इस बजट का सबसे स्लिमेस्ट लाइट वेट डिवाइस, जो कि, की है हमारा Xiaomi का 11 लाइट NE। ये जो हमारा डिवाइस है सबसे स्लिम है, सबसे लाइट है, ग्लास बॉडी के साथ आता है, जिसमें आपको हाथ में होल्ड करने में प्रीमियम फील भी मिलेगी। स्टाइलिश लगता है डिवाइस हमारा हाथ में होल्ड करने में, और जो लुक आ रही है उसके ऊपर आपके यहाँ पे फिंगरप्रिंट्स भी नजर नहीं आते। बैक केस भी आपको मिल जाता है बॉक्स के अंदर और स्क्रीन गार्ड भी लगा हुआ मिलता है। इसके साथ डिवाइस के अंदर आपको फाइव जी सपोर्ट भी मिल जाता है, वो भी बारह बैंड्स में। साथ ही अगर मैं बात करूँ डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे है हमारे पास Qualcomm Snapdragon seven seven eight G का प्रोसेसर, जिसके अंदर आपको परफॉर्मेंस भी अच्छी वाली मिल जाती है। साथ ही है हमारा 6.55 इंच का 10 बिट एमोलेड डिस्प्ले 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो आपको उतना स्मूथ नहीं लगेगा कार रेसिंग वाले गेम में या स्क्रॉलिंग करने में, लेकिन आपका एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पे काफी कमाल का आता है। एमोलेड डिस्प्ले है 10 बिट वाला, जिसमें आपको बढ़िया लगेगा कंटेंट एंजॉय करने में यहाँ पे डिवाइस। इसके साथ जैसे कि ये है हमारा स्लिम डिवाइस, तो यहाँ पे बैटरी के अंदर थोड़ा कॉम्प्रोमाइज तो आता है। आपको यहाँ पे four two five zero M H की बैटरी मिलती है, थोड़ी छोटी है, और उसके साथ चार्जिंग हमें मिल जाती है यहाँ पे 33 वॉट की। अगर आपकी नॉर्मल यूजेज है तो ये डिवाइस आपका एक दिन निकाल देगा, थोड़ी भी हैवी यूजेज है तो दोबारा चार्ज करना पड़ेगा ही। अब अगर हम बात करें डिवाइस के यहाँ पे कैमरास के बारे में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं चौसठ प्लस आठ प्लस पांच का ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको यहाँ पे मिलता है। सेटअप वाइज हमारा काफी अच्छा है और 20 का है हमारा सेल्फी कैमरा। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट एंड बैक के हमारे सैंपल्स काफी ठीक आपको यहाँ पे कैमरा क्वालिटी मिल जाती है। और उसके साथ आपको MIUI 13 मिल जाता है, तो कुछ बग्स तो आपको मिलते ही हैं। अगर आपको उनसे प्रॉब्लम है तो छोड़ सकते हो इस डिवाइस को। मैं आगे आपको बताती हूँ और बढ़िया बढ़िया फोन कौन से हैं जिनको प्रॉब्लम नहीं है और आपको स्लिम और लाइट वेट फोन चाहिए तो आप इसके लिए बिल्कुल जा सकते हैं। अब आगे बढ़कर बात करते हैं नंबर थर्ड पोजीशन पे। नंबर थर्ड पोजीशन पर आता है हमारे पास Xiaomi की तरफ से एक और फोन, जो कि, की है हमारा Xiaomi 11i। अब ये जो हमारा डिवाइस है ये है 11i, हाइपर चार्ज वाला नहीं बल्कि नॉर्मल वाला। अब ये जो हमारा डिवाइस है, इस डिवाइस के अंदर आपको कंटेंट देखने में बहुत ही मजा आएगा। मतलब कंटेंट देखने के लिए सबसे पहले आपको इस डिवाइस के अंदर जो डिस्प्ले मिलता है वो हमारा बहुत ही बढ़िया है। आपको यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट में, 6.67 इंच का, जिसके अंदर आपको बढ़िया लगेगा डिस्प्ले, वाइब्रेंट डिस्प्ले लगेगा, कलर्स अच्छे लगेंगे, कंटेंट को आप अच्छे से एंजॉय करोगे, सनलाइट परफॉर्मेंस अच्छी आती है और उसके साथ डिवाइस के अंदर आपको ऑडियो आउटपुट भी काफी कमाल वाला मिल जाता है और उसके साथ बैटरी बैकअप भी हमारे इस डिवाइस के अंदर इस बजट का सबसे ज्यादा वाला मिलता है। तो मतलब जिन लोगों को बहुत सारे मूवीज वीडियोस देखना अच्छा लगता है उनको तो ये डिवाइस काफी पसंद आएगा। इसके साथ डिवाइस के अंदर जैसे कि 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो आपको यहाँ पे काफी स्मूथ भी लगेगा, कार रेसिंग वाली गेम्स हो या फिर आपको स्क्रॉलिंग करनी हो फास्ट फास्ट। उसके साथ आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 920 प्रोसेसर मिल जाता है, जिसके अंदर आपको परफॉर्मेंस यहाँ पे काफी अच्छी वाली मिल जाती है बजट के हिसाब से।
इसके साथ डिवाइस की अगर मैं कैमरास की बात करूं तो यहाँ पे है हमारे पास 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें आपको 108 के साथ 8 और 2 का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है और 16 का है सेल्फी कैमरा। बजट के हिसाब से आप देख सकते हैं कि आपको काफी ठीक स्पेक यहाँ पे मिल जाती है, दोनों फ्रंट में भी बैक में भी। और उसके साथ डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे मिलती है ग्लास बॉडी, जिसमें मतलब बहुत ही प्रीमियम लगता है डिवाइस हमारा हाथ पे होल्ड करने में। एक तो ग्लिटरी डिजाइन है यहाँ पे मेरे पास, जिसमें एक्चुअल में एक प्रीमियम के साथ स्टाइलिश लुक भी आती है डिवाइस की। साथ ही डिवाइस के अंदर जैसे कि थोड़ी सी बैटरी हमारी ज्यादा है 5160 mAh की, तो यहाँ पे डिवाइस का जो वेट है वो आपको थोड़ा सा ज्यादा लगेगा। इसके अलावा देखा जाए तो बॉक्सी डिजाइन है हमारे पास डिवाइस का, जिसमें बहुत ही प्यारी वाली आती है लुक। इसके साथ डिवाइस के अंदर आपको बैक केस भी मिल जाता है बॉक्स के अंदर, और साथ ही आपको स्क्रीन गार्ड भी लगा हुआ मिलता है। साथ ही अगर मैं बात करूं चार्जिंग की, तो यहाँ पे आपको 67 वॉट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है, जो कि हमारे डिवाइस को काफी फटाफट से चार्ज कर देता है। और साथ ही डिवाइस के अंदर आपको 5G support भी मिलता है 8 बैंड्स में, और उसके साथ आपको आईआर ब्लास्टर मिलता है, जिससे कि आप इस डिवाइस को एज अ रिमोट कंट्रोल भी यूज कर सकते हैं। इसके साथ डिवाइस की अगर मैं बात करूं प्राइस के बारे में, तो ये आपको बीस हजार रुपए की प्राइस में मिल जाता है ऑफर्स लगाने के बाद, जिसमें यह आता है हमारी नंबर थर्ड पोजीशन पे। अब नेक्स्ट नंबर सेकंड पोजीशन पर आता है हमारे पास इस बजट का बेस्ट कैमरा डिवाइस, जो कि, की है हमारा Realme 9 Pro Plus। इस डिवाइस के अंदर आपको सबसे पहले कैमरास के सैंपल ही मैं आपको दिखाती हूँ। हमें मिल जाता है 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जिसमें आपको I M X seven six six का सेंसर मिलता है। उसके साथ 8 का अल्ट्रा वाइड, 2 का हमारा यूजलेस मैक्रो और 16 मेगापिक्सल का है हमारा सेल्फी कैमरा। बैक कैमरा देखा जाए तो आपको मतलब लो लाइट पिक लेनी हो, नाइट पिक लेनी हो, तो ये हमारा बेस्ट डिवाइस है जिसमें आप ये पिक्स को कैप्चर कर सकते हैं। बहुत ही प्यारे आपको कलर्स और डिटेलिंग और इमेज क्वालिटी मिल जाती है। सेल्फी कैमरा की बात करूँ तो वो हमारा ओके ओके सा एवरेज आपको लगेगा, लेकिन बैक कैमरा बेस्ट है। OIS की बात करूँ तो वो आपको नाम का ही मिलता है, OIS का ज्यादा कोई काम यहाँ पे है नहीं। लेकिन बाकी जो हमारा डिवाइस है यहाँ पे है हमारे पास मीडियाटेक का डायमेंसिटी 920 प्रोसेसर, जिसमें आपको परफॉर्मेंस देखी जाए तो बजट के हिसाब से काफी ठीक वाली मिल जाती है। इसके अलावा डिवाइस के अंदर आपको 6.4 इंच का एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ, बढ़िया ब्राइटनेस आपको मिलती है, कंटेंट देखने में मजा आएगा, अच्छा एमोलेड डिस्प्ले आपको मिलता है। लेकिन यहाँ पे 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो उतना स्मूथ नहीं लगेगा, मतलब कार वाली गेम में या फिर स्क्रॉलिंग करने में। ये एक इस डिवाइस की हमारी कमी निकल के आती है। इसके साथ डिवाइस के अंदर बैटरी की अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास साढ़े चार हजार एमएच की बैटरी है, जो कि नॉर्मल यूजेज में एक दिन का बैटरी बैकअप आपको दे देती है। साथ ही 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलती है, तो डिवाइस हमारा काफी फटाफट से चार्ज हो जाता है। उसके साथ डिवाइस के अंदर यहाँ पे हमारे पास आती है प्रीमियम ग्लास बॉडी और बैक पैनल जो है वो हमारा कर्व्ड है, तो एक हाथ से होल्ड करना हो डिवाइस को तो उसमें कोई प्रॉब्लम की बात यहाँ पे नहीं है। साथ ही आपको बैक केस भी मिल जाता है, स्क्रीन गार्ड भी लगा हुआ मिलता है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है। और इसके साथ डिवाइस की जो बैक में लुक है वो भी हमारी बहुत ही अट्रैक्टिव सी है। ग्रेडियंट शेड आपको मिलता है जिसमें ग्लिटर इफेक्ट देखने को मिल रहा है हमें, और डिवाइस हाथ पे होल्ड करा हुआ काफी स्टाइलिश लगता है। साथ ही डिवाइस के अंदर आपको फाइव जी सपोर्ट भी मिल जाता है, वो भी मल्टीपल बैंड्स में। अब इस डिवाइस की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो ऑफर्स में ये डिवाइस आपको बीस हज़ार रुपए के प्राइस में मिल जाता है, जिसपे ये हमारे नंबर सेकंड पोजीशन पर आया है। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि अभी जैसे रियलमी ने नार्जो 50 प्रो निकाला था और उस डिवाइस की आने की वजह से इस डिवाइस का हमारा प्राइस जो है, ऑफर जो है हटा दी गई थी। लेकिन आप थोड़े दिन वेट करो, ये डिवाइस मोस्टली हमारा मतलब महीने में मोस्टली डेज में ये डिवाइस हमारा बीस हज़ार रुपये के प्राइस में ही मिलता है और तभी इसको खरीदना। ऑफर चली गई है, अभी सेल में इसका प्राइस हटा दिया गया है, लेकिन जैसे ही ये हमारी इंडिपेंडेंस डे की सेल जाती है, इसके बाद वापस आ जाएगी सेल, तब खरीद लेना, क्योंकि ये डिवाइस हमारा जो है ये काफी बढ़िया और डील में आपको मिल जाता है। बीस हजार रुपए के हिसाब से ये आपके लिए एक बढ़िया ऑप्शन में आता है, जिसमें आप इसके लिए बिल्कुल जा सकते हैं। इससे ज्यादा प्राइस इसका मत देना। उसमें मैं पच्चीस हजार के बजट में और कौन-कौन से डिवाइसेस आते हैं वो भी आपको बता दूंगी पच्चीस हजार रुपए की लिस्ट में। सो नेक्स्ट बात करते हैं नंबर फर्स्ट पोजीशन पे। नंबर फर्स्ट पोजीशन पर आता है हमारे पास ओवरऑल बेस्ट डिवाइस इस बजट का, जो कि, कि मतलब हर चीज में बढ़िया है, बस उसमें एक कमी निकल के आती है और एक बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव पॉइंट भी आता है। और डिवाइस है हमारा सैमसंग का एम फिफ्टी टू फाइव जी। सबसे पहले तो एक चीज क्लियर कर दूं, कुछ लोग कंफ्यूज है कि एम फिफ्टी टू के लिए जाएं या एम फिफ्टी थ्री के लिए जाएं, तो बिल्कुल यहीं पे बता रही हूँ मैं आपको, एम फिफ्टी टू के लिए जाओ। जो एम फिफ्टी थ्री है वो इतना वर्थ नहीं है, वो इतना बिका भी नहीं है, मतलब इतना कोई ज़्यादा पॉपुलर भी नहीं गया। उसके ना चलने की वजह से ही इस डिवाइस की जो है हमारा अभी ना सेल में ऑफर्स में इसके ऊपर ऑफर हटाई हुई थी। तो आपको क्या करना है, घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, थोड़ा सा वेट करो। अगर अभी आपको ऑफर नहीं दिख रही है, सेल खत्म होने के बाद, ये जो हमारी इंडिपेंडेंस डे की सेल चल रही है, इसके बाद वाली सेल के बाद दोबारा इसके ऊपर ऑफर आ जाएगी और तब आप इसको खरीद सकोगे। और अगर आपको अभी भी खरीदना है तो रिलायंस डिजिटल पे अगर आप जाओगे तो वहां पे आपको इसके ऊपर ऑफर मिल जाएगी और आप इसको खरीद सकते हो। बीस हजार रुपए के प्राइस में ये डिवाइस आपको मिलता है तो बहुत ही बढ़िया है। इससे ऊपर के प्राइस में मत खरीदना, थोड़ा सा वेट करके खरीदोगे तो आप ही का फायदा है इसमें। तो बेटर रहेगा कि इस डिवाइस को अगर आप खरीदो तो बीस हजार रुपए के प्राइस में ही खरीदना। और अगर मैं बात करूँ इस डिवाइस के अंदर आपको क्या क्या मिलता है, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G का प्रोसेसर, जिसके अंदर आपको काफी अच्छी वाली यहाँ पे मिल जाती है परफॉर्मेंस। उसके साथ आपको यहाँ पे 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिलता है डिस्प्ले में, तो डिस्प्ले आपको स्मूथ लगेगा, बढ़िया लगेगा। एमोलेड डिस्प्ले है हमारा, जिसमें आपको बढ़िया कलर्स मिलते हैं, वाइब्रेंट स्क्रीन मिलती है। 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ है हमारा डिस्प्ले। उसके साथ आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, जिसमें आपको बैटरी बैकअप भी यहाँ पे बढ़िया वाला मिलता है। लेकिन चार्जिंग के अंदर क्या है कि 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है, लेकिन अभी आपको जो बॉक्स में चार्जर मिल रहा है वो सिर्फ 15 वॉट का मिल रहा है। इसके साथ डिवाइस के अंदर कैमरास भी हमारे काफी अच्छे, मतलब सेल्फी कैमरा यहाँ पे 32 मेगापिक्सल का मिलता है, जिसके अंदर आपको काफी अच्छी यहाँ पे क्वालिटी देखने को मिल जाती है, डिटेलिंग अच्छी देखने को मिल जाती है। और बैक कैमरा जो है उसके अंदर आपको चौंसठ प्लस बारह प्लस पाँच का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है। सेटअप वाइज भी इसका जो हमारा कैमरा है वो काफी अच्छा है। यहाँ पे 12 का आपको अल्ट्रा वाइड मिल रहा है, जिसमें आपको बहुत ही क्रिस्प यहाँ पे वाइड एंगल पिक्स मिल जाती हैं। और आप देख सकते हैं कि सैंपल्स जो मैंने डिफरेंट डिफरेंट लिए, यहाँ पे पिक्स आपको काफी अच्छी वाली देखने को मिल रही है। इसके साथ डिवाइस के अंदर कमी आती है कि आपको यहाँ पे प्लास्टिक बॉडी मिलती है। हालांकि डिवाइस हमारा काफी लाइट वेट है, स्लिम है, लेकिन प्लास्टिक बॉडी है और चीप सा लगता है देखने में, ये एक कमी है डिवाइस की। तो आपको प्रीमियम नहीं लगेगा हाथ में होल्ड करने में, और बॉक्स के अंदर आपको कोई बैक केस नहीं मिलता, स्क्रीन गार्ड नहीं मिलता, तो खरीद लेना अगर आप इस फोन को खरीदते हो तो, क्योंकि अगर इसके ऊपर स्क्रैचेस पड़े ना तो इसकी लुक बहुत ही ज्यादा खराब हो जाती है। और ये है हमारा डिवाइस जिसमें आपको फाइव जी सपोर्ट भी मिलता है मल्टीपल बैंड्स में। सो ये था हमारा बेस्ट डिवाइस इस बजट का, जो कि आपको ऑफर्स में बीस हजार रुपए के प्राइस में मिलता है, और ऑफर्स में ही खरीदना, अभी ना आ रही हो तो कुछ दिन में वापस आ जाती है, तब खरीद लेना। सो ये थे आज के हमारी वीडियो जिसमें आपको मैंने बताया कि बेस्ट फाइव फोन कौन से हैं जिनके लिए आप जा सकते हैं बीस हजार रुपए के बजट में। बाकी के लिस्टों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिए हुए हैं जैसे जैसे वीडियो अपलोड होती है। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा।